अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू GFXMentor। मैं आपका टीचर इमरान। पिछली क्लास में आप लोगों ने देखा था कि मैंने levels यूज किए थे और Brightness and Contrast, मगर वो एक बड़ा डिस्ट्रक्टिव सा तरीक़ेकार था। हम जिस लेयर पर काम कर रहे थे वहां पे परमानेंट चेंज हो रहा था। तो आज मैं आप लोगों को बता Adjustment Layers। Adjustment layer से फायदा ये है कि हम जो भी एडजस्टमेंट चाहेंगे वो एक अलहदा से लेयर पर लगेगी और उसके नीचे जो भी लेयर होगी उसके ऊपर असर आ रहा होगा। बहुत मजेदार सी चीज है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। Alright, welcome back. So यहाँ पर मैंने फिर अपने वही लाहौर वाले शूट की एक पिक्चर यहाँ रखी हुई है एंड आई एम श्योर बहुत सारे लोग इस बिल्डिंग को भी जानते हैं। ये गेट है, uh, fort, Lahore fort, I don't know, Lahore fort ही नाम है उसका, राइट? सो, uh, लाहौर का किला, यस। एंड, uh, इसमें मैं सिंपली छोटा सा एडजस्टमेंट वही levels वाला ही करना चाह रहा हूँ या Brightness and Contrast का। मगर देखिए, मैंने जिस तरह से आपसे कहा था कि लास्ट टाइम कि आप एक लेयर की कॉपी ले लिया करें, क्योंकि आप जो भी चेंज करेंगे वो परमानेंट चेंज होता है, सही है। सो इस बार मैं यहाँ पर लेयर की डुप्लीकेट लेने के बजाय मैं ये कर रहा हूँ कि यहाँ पर जाएंगे, ये एक छोटा सा बटन दिया हुआ है और यहाँ से आप ले सकते हैं brightness and contrast, levels, curves वगैरह वगैरह वगैरह, बहुत सारा कुछ यहाँ पर दिया हुआ है। सो सबसे पहले मैं जल्दी से ले रहा हूँ brightness and contrast. Let's see, मैं इसको थोड़ा सा, अ, ब्राइट करना चाह रहा हूँ और थोड़ा सा Contrast हाई करना चाह रहा हूँ। सी दिस, आपने जो चेंज किया वो यहाँ पर एट वंस आना शुरू हो जाता है। याद रखिएगा कि ये ऊपर से एक लेयर आई हुई है Brightness and Contrast की। तो साथ ही साथ यहाँ पर एक लेयर मास्क दिया हुआ है। दैट मीन्स कि आप चाहें तो किसी पर्टिकुलर एरिया को, आ, एडजस्ट करें या किसी चीज़ को ना करें। सिंपली अगर आप चाह रहे हैं कि कहीं पर ना हो तो अपना सिंपली ब्लैक कलर फेर दें। अब यहाँ से मैंने जितना हिस्सा ब्लैक कर दिया उस पर ये एडजस्टमेंट अप्लाई नहीं हो रही। बहरहाल मैं इस वक्त पूरी लेयर पे कर रहा हूँ अप्लाई, एंड मैं इसके साथ ही levels एडजस्ट करना चाह रहा हूँ। सो मैंने यहाँ से आके levels लिया। ना एक और चीज़ बता दूं, देखें अगर मैं इस लेयर को हाइड कर दूंगा तो मेरी नॉर्मल लेयर वापस आ जाएगी। सो आपकी लेयर ख़राब नहीं हो रही है, इसके ऊपर से अलहदा से आपके पास ये एक एडजस्टमेंट आई है। नाउ इसी तरह से अगर मैं levels एडजस्ट करना चाह रहा हूँ, सीधे मैं यहाँ से आकर के इसको थोड़ा सा मजीद, अ, ब्राइट करना चाह रहा हूँ, प्लस मैं रेड चैनल में जा रहा हूँ, सॉरी यहाँ से नहीं, यहाँ से मैं रेड चैनल में जा रहा हूँ और थोड़ा सा शेडोज की तरफ मैं टॉक करना चाह रहा हूँ रेड, यानी अगर मैं यहाँ नीचे से इसको बढ़ाऊंगा तो शेडोज में रेड आना शुरू हो जाएगा, राइट। एंड यहाँ से बढ़ाऊंगा तो इसका ऑपोजिट कलर जो है ब्लू सियान वो आने लगेगा। बहरहाल मैं थोड़ा सा यहाँ से ये बढ़ा रहा हूँ, राइट, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ अंदर हल्का सा रेड आना शुरू हो गया डार्क एरियाज में।
थोड़ा सा मैं ब्लू में जा रहा हूँ और ब्लू को भी मैं थोड़ा सा यहाँ ला रहा हूँ। सो सी दिस, आपको शेडोज में बड़ा मजेदार सा पर्पल कलर, अ, नजर आना शुरू हो गया। हाँ, अलबत्ता अगर आप इसको थोड़ा और ब्राइट करना चाह रहे हैं यहाँ से, बट ये फिर बहुत ज्यादा पर्पल हो जाएगा। I don't want to do this. And, uh, मैं हल्का सा मिड टोन से थोड़ा सा और यहाँ ला रहा हूँ। That's it. एंड मजीद अगर आपको कुछ और एडजस्टमेंट करनी है, सी दिस, आप चाहें तो एक और Levels ले लें, किसने रोका यार, लेते रहो, है ना। सो, अब ये आरजीबी पर मैं कर रहा हूँ। सी, मुझे अगर ओवरऑल थोड़ा सा और ब्राइट करना है या ओवरऑल थोड़ा सा यहाँ से मैं डार्क की तरफ लेके जाना चाह रहा हूँ, यानी कि जो आउटपुट Levels है वो चेंज कर रहा हूँ, या मैं थोड़ा सा डल करना चाह रहा हूँ। सी दिस, बहुत फेडेड सा लुक आ रहा है, जैसे बहुत पुरानी सी कोई पिक्चर हो। That's it. And I believe मुझे ये इसका एक जो फील आ रहा है यही करना था ना। मजे की बात, मैं कभी भी चाहूँ तो अपनी इन Layers को ऑफ कर सकता हूँ और मेरी ओरिजिनल लेयर नीचे बैठी हुई है। सो, इसके अलावा आप देखें तो आपके पास इन तीनों पर मास्क लगे हुए हैं। नाउ सिमिलरली जिस तरह से आप लोगों ने वो सॉलिड और ग्रेडियंट वाली Layers का काम देखा था, अगर मैं ये करूं कि मैं कुछ एरिया को सेलेक्ट कर दूं, राइट, सिंपली मैंने एक सिलेक्शन बनाई है और अब मैं जा करके एडजस्टमेंट लेयर लेता हूं, से for example levels, and see this, अब लेवल सिर्फ इतने ही हिस्से में चेंज आ रहा होगा। नाउ मैं इसको फिर से अंडू कर रहा हूँ और मैं पिछले जो जो चीज़ें मैंने की थी मैं वापस वहीं पर आ रहा हूँ। सो आई होप आप लोगों को एडजस्टमेंट लेयर का यूजेज समझ में आया होगा। बहुत हेल्पफुल है, आपका काम नॉन डिस्ट्रक्टिव हो जाता है, आप अपनी Layers को ख़राब नहीं कर रहे होते हैं और आप जब चाहें इसको हटा सकते हैं। एंड इनफैक्ट एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि आप जब चाहें इनकी ओपेसिटी डाउन कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल मैं अगर सिर्फ बात करूं कि मैंने यहाँ पर ये Levels अप्लाई किए हैं और आपको लग रहा है कि ये बहुत ज़्यादा अप्लाई हुए हुए हैं, आप चाहें तो इसकी ओपेसिटी डाउन कर दें। तो आप ये भी कर सकते हैं कि इंटेंसिटी कम कर रहे हैं, यानी ओवरऑल आपने Levels एडजस्ट किए और उसके बाद में उसकी इंटेंसिटी कम या ज़्यादा, ज़्यादा तो खैर नहीं, एटलीस्ट ओपेसिटी के साथ आप इंटेंसिटी कम कर सकते हो, लेयर के ब्लेंडिंग मोड चेंज कर सकते हो एंड सो ऑन। बहुत ज़्यादा कुछ आप खेल सकते हैं, यानी फ्रीडम अनलिमिटेड हो जाती है आपके पास। आई होप आप लोगों को ये Adjustment Layers समझ में आई होंगी और ये वीडियो भी पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.